हेलो गाइस, आप सभी का bala ki rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है मटर और पनीर के समोसे बनाना। तो आइए स्टार्ट करते हैं मटर और पनीर के समोसे बनाना। मटर और पनीर के समोसे बनाने के लिए ये हमने मटर लिए हैं। ये मटर को हमने थोड़ा सा बॉईल कर लिया था, इसको हमने ज़्यादा उबाला नहीं है। मटर को सिर्फ गर्म पानी उबाल के उसके अंदर मटर डाल दिए थे और ये इनका मैंने पानी निकाल लिया है। और ये मैंने 250 ग्राम के आसपास पनीर लिया है, इसको मैंने हाथ की मदद से मैश कर लिया है। ये एक चम्मच मैंने साबुत धनिया और स्वाद के अनुसार नमक और चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच मैंने लाल मिर्ची पाउडर लिया है और आधा चम्मच मैंने जीरा और आधा चम्मच मैंने आमचूर पाउडर लिया है और एक प्याज लिया है मैंने, इसको बारीक कट कर लिया है। 3 मैंने हरी मिर्च ली है, इसको भी बारीक कट कर लिया है। ये मैंने अदरक का एक टुकड़े को मैंने कद्दूकस कर लिया है और ये मैंने हरा धनिया लिया है और ये मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है। तो आइए बनाते हैं मटर और पनीर के समोसे। ये मैंने कढ़ाई को गैस पे रख दिया है। सबसे पहले हम समोसे का मसाला तैयार करेंगे। कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें जीरा डाल दूंगी। साथ ही मैंने ये साबुत धनिया लिया है, इससे मैं हाथों की मदद से क्रश कर लूंगी। के साथ ही मैं ये साबुत धनिया डाल दूंगी और अब मैं इसके अंदर ये प्याज डालूंगी। प्याज को मैं हल्का ही भूनूंगी। हमारे हल्के भून चुके हैं। अब मैं इसमें हरी मिर्च, अदरक डाल दूंगी और साथ ही मैं ये लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, नमक और ये आमचूर पाउडर, इनको मिक्स कर लूंगी। अब मैं इसके अंदर ये मटर डाल दूंगी। गैस का फ्लेम हमने स्लो पे ही रखना है और साथ ही मैं इसमें पनीर डाल दूंगी।
ये हमारे मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब मैं ये हरा धनिया डाल दूंगी और इसे भी, धनिया को भी मैं मिक्स कर लूंगी और इसे 1 मिनट के लिए भून लूंगी मैं। और ये हमारा मसाला अच्छे से भुनकर तैयार हो चुका है। गैस को मैं बंद कर दूंगी और मसाले को मैं ठंडा होने दूंगी। जब तक ये हमारा मसाला ठंडा होता है, अब हम आटा तैयार करेंगे बना के। अब इसमें मैं नमक डालूंगी, 1 छोटा चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और चौथाई चम्मच मैंने अजवाइन ली है, इसको मैं हाथ से क्रश कर लूंगी और अजवाइन डाल दूंगी इसमें। ये मैंने 1 कटोरी ऑयल लिया है, ये छोटी कटोरी ऑयल है। अब मैं इस आटे को मिक्स करूंगी। अब मैं आटे के अंदर मोइन लगाऊंगी। ये 1 कटोरी मोइन डाल दूंगी मैं पूरा, अच्छे से मिक्स कर लूंगी। ये हमारे आटे में ऑयल अच्छे से मिक्स हो गया है और इसकी देखो मुठियां भी बनने लगी हैं। ये हमारा आटा अच्छे से मोइन मिक्स हो चुका है। अब मैं इसको पानी डाल के आटा गूंद कर तैयार करूंगी। जिस प्रकार से हम पूरी का आटा बनाते हैं, हमें उतना ही टाइट आटा रखना है, ज़्यादा सॉफ्ट आटा हमें रखना नहीं है इसका। और ये हमारा आटा गूंदकर तैयार हो चुका है और इसको हमने ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करा है, बिल्कुल पूरी के जैसे आटा गूंदकर तैयार किया है। अब इसे मैं 5 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दूँ। ये हमारा मसाला ठंडा हो चुका है, इसे भी मैं साइड में रख देती हूँ। लिया है। अब मैं इसके पेड़े कर लूंगी। हम जितना बड़ा रोटी का साइज रखते हैं उतना बड़ा पेड़ा रखेंगे। ये देखो, एक पेड़े में से 2 समोसे बनकर तैयार होएंगे और इसी प्रकार से मैं सारे पेड़े बनाकर तैयार करूंगी। ये हमने इतने बड़ा पेड़ा तैयार किया है आटे का, को मैं बेल लूंगी। और ये मैंने ऑयल को कढ़ाई में डाल दिया है। ऑयल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। बेल लूंगी।
और ये हमारी रोटी बेलकर तैयार हो चुकी है। अब मैं इसे बीच में से कट कर लूंगी और एक पीस इसको उठाऊंगी। पानी लिया है एक कटोरी में। अब मैं एक पीस को इस प्रकार से मोड़ूंगी एक कोने को, और इस कोने पे मैं पानी लगा लूंगी और दूसरे कोने को मैं इसके ऊपर रख दूंगी। और ये इस प्रकार से मैं इसको खोल लूंगी समोसे को। इसमें ये मसाला भरूंगी। अब मैं इस पे थोड़ा सा पानी लगाऊंगी और इसको इस प्रकार से एक बटा दे के नहीं इस प्रकार से मैं इसको बंद करूंगी। और अब मैं इसको हथेली पे रख के नहीं इस प्रकार से दबाऊंगी समोसे को। देखो बिल्कुल अच्छे से बंद हो चुका है। और इस समोसे को मैं प्लेट में रख दूंगी। इस प्रकार से मैं प्लेट में रखती जाऊंगी। इसी प्रकार से एक कोना फिर से उठाया है मैंने और इस पे मैंने पानी लगा लिया है। और फिर मैं दूसरे कोने को भी इसके ऊपर चिपका दूंगी। और अब मैं इस समोसे को फिर उठाऊंगी और इसमें मसाला भरूंगी। इस प्रकार से पानी लगाऊंगी और इसमें एक बटा दूंगी और इसको फिर से हाथ से दबा दूंगी इस प्रकार से। इसी प्रकार से हमने ये दूसरी रोटी बेल ली है। इसको भी मैं बीच में से कट कर दूंगी। एक पीस को उठा के एक कोना मोड़ दिया है मैंने और इसी प्रकार से मैं एक कोने के ऊपर दूसरा कोना चिपका दूंगी और इसे हाथ में उठाऊंगी फिर से। और फिर से मैं ये मसाला भरूंगी इसमें पानी लगाऊंगी। अब मैं ये फिर से इसको हाथ से दबा दूंगी समोसे को। और इसी प्रकार से मैं अपने सारे समोसे बनाकर तैयार कर लूँ। ये हमारे समोसे भरकर तैयार हो चुके हैं। इधर हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। गैस को हमें स्लो पे ही रखना है। अब मैं एक एक करके इसमें समोसे डाल दूंगी।
गैस को हमें मीडियम साइज पे ही सेकना है समोसों को। और इसे मैं हिला दूंगी समोसों को एक बार। ये हमारे समोसे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और देखो कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं हमारे समोसे। अब मैं इन्हें एक प्लेट में निकाल लूंगी समोसों को। और ये देखो कितने अच्छे से फ्राई हुए हैं हमारे समोसे। बाकी बचे हुए समोसे भी मैं फ्राई कर लेती हूँ। और इन समोसों को भी मैं फ्राई कर लूंगी। और ये भी समोसे हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं, इन्हें भी मैं प्लेट में निकाल लूंगी। और ये हमारे समोसे मटर और पनीर के समोसे बनकर तैयार हो चुके हैं। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।